नमस्कार, मैं Dr Pallavi Mehta और आज इस video के द्वारा मैं आप सबको ये बताना चाहूंगी कि टेस्टोस्टेरोन की टेस्ट कैसे की जाती है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो तुरंत लाल कलर का बटन दबाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। टेस्टोस्टेरोन पुरुषों में पाया जाने वाला एक हार्मोन है। ये हार्मोन पुरुषों में टेस्टीज में से रिलीज होता है, सिक्रीट होता है। ये हार्मोन पुरुषों में बॉडी हेयर, स्ट्रेंथ और मसल मास के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। लेकिन क्या आपको ये पता है कि ये हार्मोन औरतों में भी पाया जाता है? जी हाँ, ये हार्मोन औरतों में ओवरीज के द्वारा सिक्रीट होता है। लेकिन औरतों में टेस्टोस्टेरोन की मात्रा बहुत ही कम होती है, लेकिन होती जरूर है। अगर किसी मर्द में कुछ प्रॉब्लम हो, यानी जनरल थकान, एक्सेसिव टायर्डनेस, बच्चा पैदा करने में मुश्किल होना, लो सेक्स ड्राइव या इरेक्शन होने में प्रॉब्लम होना, ऐसी कुछ अगर प्रॉब्लम हो तो आपके डॉक्टर आपको serum testosterone की टेस्ट करवाने के लिए सजेशन दे सकते हैं। एट द सेम टाइम औरतों में भी ये टेस्ट का सजेशन दिया जा सकता है, जैसे कि बहुत ज्यादा फेशियल हेयर होना, पीसीओडी जैसी कंडीशन में, या फिर औरतों में मसल मास बहुत ज्यादा होना, आवाज बहुत डीप होना, ऐसे अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो औरतों में भी ये टेस्ट का सजेशन दिया जा सकता है। अब ये टेस्ट किया कैसे जाता है? ये एक सिंपल ब्लड टेस्ट है। आपके मॉर्निंग ब्लड का सैंपल लिया जाता है, क्योंकि सुबह में, मॉर्निंग में टेस्टोस्टेरोन की लेवल सबसे ज्यादा पाई जाती है, इसीलिए सुबह के टाइम पे टेस्टोस्टेरोन के लिए ब्लड का सैंपल लिया जाएगा और इसे प्रोसेस किया जाएगा। कुछ दवाइयां होती है जिसकी वजह से टेस्टोस्टेरोन की लेवल ऑल्टर हो सकती है, जैसे कि steroids, barbiturates, anti convulsant medicines या फिर ओपॉइड्स यानी कि ओपियम बेस्ड दवाइयां। ऐसी कुछ दवाइयां होती है जिसकी वजह से टेस्टोस्टेरोन की लेवल ऑल्टर हो सकती है और आपके रिजल्ट्स इम्प्रॉपर आ सकते हैं। इसीलिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आप अगर ये टेस्ट करवा रहे हैं तो अपने डॉक्टर को यानी कि टेस्टिंग डॉक्टर को एक बार जरूर इन्फॉर्म करें कि आप कौन सी दवाइयां ले रहे हैं। आपके डॉक्टर आपको वो दवाइयां शायद बंद करने भी कह सकते हैं। कुछ दिनों तक अगर वो दवाइयां आप बंद करते हैं तो आपकी टेस्टोस्टेरोन की रिपोर्ट ज्यादा एक्यूरेट आएगी।
अगर आपकी रिपोर्ट में टेस्टोस्टेरोन की लेवल अगर बहुत ज्यादा लो आती है तो क्या होता है? ज्यादातर डॉक्टर आपको एक री टेस्ट करवाने बोल सकते हैं। इसका कारण ये है कि टेस्टोस्टेरोन की लेवल हर दिन हर घंटे अलग हो सकती है, ऊपर नीचे हो सकती है। इसीलिए शायद उस दिन के लिए आपकी टेस्टोस्टेरोन लेवल कम आई हो। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे दिन भी आपकी लेवल लो हो। दूसरे दिन अगर आप रीटेस्ट करवाते हैं तो आपको ज्यादा अच्छा अंदाजा आता है कि सच में आपकी लेवल लो है या वो सिर्फ फ्लक्चुएशन था। टेस्टोस्टेरोन टेस्ट करने के लिए कुछ देशों में होम टेस्टिंग किट भी अवेलेबल है। ये टेस्ट किट्स काफी हद तक प्रिसाइज होती है। कुछ टेस्ट किट्स ऐसे हैं जो सलाइवा यानी कि मुंह में होने वाले लिक्विड से ही टेस्टोस्टेरोन की लेवल बताता है, और कुछ टेस्ट ऐसे होती है जो हाथों की उंगलियों में एक प्रिक करने के बाद खून के एक बूंद से भी टेस्टोस्टेरोन की लेवल का अंदाजा दे देता है। तो क्या करें अगर आपकी रीटेस्ट में भी लेवल लो आ गई? क्रिटिकली लो लेवल अगर पाई जाए तो आपके डॉक्टर आपको टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट थेरेपी सजेस्ट कर सकते हैं। लेकिन याद रखें, ये therapy naturally reducing testosterone levels के लिए आइडियल नहीं है, सूटेबल नहीं है। टेस्टोस्टेरोन की लेवल उम्र के साथ कम होते जाती है। जैसे कि 40 साल की उम्र के बाद हर साल एक परसेंट से यानी कि वन परसेंट से टेस्टोस्टेरोन की लेवल घटती जाती है। इन दैट केस, इस केस में टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट थेरेपी आइडियल नहीं है, सूटेबल नहीं है। टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट थेरेपी इंजेक्शंस के द्वारा या गोलियों के द्वारा, कुछ पैच के द्वारा या जेल के द्वारा भी ली जा सकती है। आपके लिए जो भी थेरेपी सूटेबल है, आइडियल है, वो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही चालू करें, ओवर द काउंटर ना लें। टेस्टोस्टेरोन की लेवल को नेचुरली इंक्रीज करने के लिए बहुत ही जरूरी है कि आप अपना माइंड स्ट्रेस फ्री रखें, जितना हो सके उतना अच्छा खाना खाएं, अच्छा डाइट रखें, वजन नॉर्मल रखें, रेगुलरली एक्सरसाइज करें। और हाँ, एक बात जरूर याद रखें, ये टेस्ट एक अच्छी लैब में से करवाना बहुत जरूरी है। एक्यूरेट रिजल्ट्स के लिए एक जेन्युइन लैब में जाना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको एक जेन्युइन लैब की हेल्प चाहिए तो इस video के डिस्क्रिप्शन में उस लैब की लिंक जरूर मिलेगी। वहां पे लिंक पे क्लिक करके आप अपनी टेस्ट शेड्यूल करवा पाएंगे। और हाँ, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाल बटन पे क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए अगले video में टेस्टोस्टेरोन की रिपोर्ट कैसे पढ़ी जाए वो शेयर करूंगी। Thank you.